एक दिन दोने ने लोहे को कहा कि हम दोनों एक ही आतोड़ी से पिटते हैं लेकिन तुम इतना क्यों चिलाते हो लोहे ने जवाब दिया कि जब अपना ही अपने को घाओ देता है तो दर्द ज्यादा होता है इज़त किसे इंसान की नहीं होती है जरुरत की होती है जरुरत खत्म तो इज़त खत्म कोई भी इंसान उसी वेक्ति की बाते चुपचाप सुनता है जिसे उसे खो देने का डर होता है खुशी आपके एटिटूट पर नर्भर करती है आपके पास क्या है उस पर नहीं कौन चाहता है बदलना किसी को प्यार, तो किसी को नफरत बदल देती है अगर किसी चीज को तुम दिल से चाहो तो वो चीज कुछ जादा ही भाव खाने लगती है एक दिमाग वाला दिल मुझे भी दे दे ए खुदा क्योंकि ये दिल वाला दिल सिर्फ तकलीफ ही देता है बड़े महंगे किलदार है जिंदगी में समय समय पर सबके भाव बढ़ जाते हैं अरे करनी ही थी बेवफाई तो पहले बता देतें ये दुनिया बड़ी हसीन है हम किसी और से दिल लगा लेते यदि आपके जिंदगी में कोई मुसीबत आती है और कोई अपना आप से आकर कह दे कि मैं हूना तो आपकी आदी से ज़्यादा परिशानी तो ऐसे ही हल हो जाती है और आप एक नई होजा के साथ उस मुसीबत का सामना करने के लिए लग जाते है यदि आपकी जिंदगी में भी कोई परिशानी है तो मेरे इंस्टाग्राम आईडी महिंद दोगने ओफिशल पर अभी डियम कीजिए मैं हमेशा आपके साथ हूँ अच्छे विक्ति को समझने के लिए अच्छा दिल चाहिए ना कि अच्छा दिमाग एहंकार और अंधकार में सिर्फ इतना से फर्क है कि एहंकार दिन में भी कुछ दिखने नहीं देता एक चाहत होती है अपनों के साथ जीने की वरना पता तो हमें भी है कि मरना अकेली ही है कितने भी अच्छे कर्म कर लो तारीफ तो शम्षान में ही होगी कौन कहता है कि पैसा सब कुछ खरीद सकता है यदि दम है तो तूटे हुए विश्वास को खरीद के दिखाओ कभी कभी लगता है कि सिर्फ कहने की ही बाते है कि जो सब का अच्छा करता है उसका भी अच्छा होता है जूट बोलकर भरोसा तोड़ने से अच्छा है सच बोलकर रिष्टा तोड़ लिया जाए क्योंकि रिष्टा फिर जुड़ जाएगा लेकिन भरोसा कभी नहीं जुड़ेगा सिर्फ किसी को पा लेना प्यार नहीं कहला था प्यार तो किसी के दिल में जगे बनाने को कहते हैं हमारे अपने हमें कभी नहीं रुलाते रुलाते तो वो हैं जिने हम अपना समझने की गलती कर देते हैं वो कहती थी कि तू न मिला तो मर जाएंगे वो अज भी जिन्दा है यही बात किसी और से कहने के लिए दिल टूटा है तो इसमें अपने ही गलती है उसने कब कहा था कि मुझसे महबबत करो छोड़ने वालों को तो छोड़ने का बहाना चाहिए वरना निभाने वाले तो शमशान तक साथ निभाते हैं तुफ़न भी आना जरूरी है जन्दगी में तभी तो पता चलता है कि कौन हाथ छोड़ा कर भागता है और कौन हाथ पकड़ कर भागता है जो हैरान है मेरे सबर उपर उनसे कह दो जो आसो जमी पर नहीं गिरते दिल चीर जाते हैं आपको वक्त कितना भी बुरा क्यों ना हो लेकिन आपको सचा प्यार करने वाले आपका साथ कभी नहीं छोड़ सकते कोई कहता है कि प्यार सजा बन जाता है कोई कहता है कि प्यार नशा बन जाता है लेकिन इदी प्यार सच्चे दिल से करो तो वही प्यार जीने की वज़ा बन जाता है मजाक मतुडाना किसी का उसे परिशान देखकर क्या पता वो अपने अंदर कौन सा दर्द लेकर जी रहा हो इंसान की अच्छाई पर सब खामोश रहते हैं लेकिन चर्चा अगर उसकी बुराई की हो तो घूंगे भी बोल पड़ते हैं परवा दिल से की जाती है दिमाग से तो सिर्फ इस्तमाल किया जाता है जितना मरजी पढ़ लो जितना मरजी डिग्रिया लेलो लेकिन सीखता तो इंसान दुनिया की ठोकर से ही है इंतिहान समझ कर सारे गम सहा करो शक्सियत महग उठेगी बस खुश राक करो वो नदी थी वापस मूडी नहीं मैं समंदर था आगे बढ़ा नहीं किसी को तकलीफ उतनी ही दो जितनी वो जेल सके, पलट कर बार कर दिया उसने, तो अकाद याद आ जाएगी, मुस्कुराते रहोगे तो दुनिया आपके कदमों में होगी, क्योंकि आसों को तो आखे भी जगे नहीं देती, इंसान को कभी हिम्मत नहीं आरना चाहिए, क्योंक सजा मिलती है आपको, मुहबत में आखिर आपने भी तो बहुत दिल तोड़े थे, उस शक्स की खातिर, मुझे सत्रंज बहुत पसंद है, क्योंकि उसका एक नियम बहुत अच्छा है, कि चाल कोई भी चले, लेकिन अपना अपनों को नहीं मारता, अरे अकेला चलना सीख ल ज़रूरी नहीं कि जो आज तुमारे साथ है, वो कल भी तुमारे साथ रहे है, इंसान की कदर जरुवत पढ़ने पर ही होती है, बिना कदर के तो हीरा भी तिजोरी में रखा रहता है बड़ी चालाग होती है जिन्दगी, रोज नया खल देकर उम्र चीनती रहती है, निगाहों से भी चोट लगती है, जब हमें कोई देखकर भी अंदेखा कर देता है अगर कोई आप पर आग बन करके भरोसा करें, तो उसे ये एहसास मत दिलाओ, कि वो सच में अंदा है उस इंसान से कभी जूट मत बोलना, जिसे आपके जूट पर भी विश्वास हो आखिर कैसे भुला दोगे उन्हें, मौत इंसानों को आती है, या दोखों नहीं अमीर की बेटी जितना पार्णर में दे आती है, गरीब की बेटी उतने में ससुराल चली जाती है जो लिवाजों को बदलने का शौक रखते हैं, वो आखरी वक्त में ये भी ना कह पाए, कि कफन ठीक नहीं मैं किसी से बहतर करूँ, क्या फर्क पड़ता है, लेकिन मैं किसी के लिए बहतर करूँ, बहुत फर्क पड़ता है गरीबों का मजाक मत तुड़ा, क्योंकि गरीब होने में वक्त नहीं लगता, बिना गड़ी में इनत के सफलता नहीं मिल सकती खुद्रत चुडिया को खाना जरूर देती है लेकिन उनके घोसले में नहीं डालती अगर आप अपने आप से मित्रता कर ले तो आप कभी अकेले मैसूस नहीं करेंगे समय वह है जिसे हम सबसे ज़्यादा चाते है और उसे ही हम सबसे गलत तरीके से उपयोग करते है गलती पर साथ चोड़ने वाले बहुत मिलते हैं लेकिन गलती पर समझा कर साथ देने वाले बहुत कम मिलते हैं जो पल भीट गया, उसे हर पल याद मत करो, जो है सामने खड़ा, उसके साथ जीने की शिरुवात करो, बच्पन में मेरे दोस्तों के पास घड़ी नहीं थी, लेकिन समय सब के पास था, आज सब के पास घड़ी है, लेकिन समय किसी के पास नहीं, चसबातों में बह कर खुद क किसी के अधीन मत कीजिए खुदा और खुद के रावा किसी पर यकीन मत कीजिए रिष्टों की खुबसूरती एक दूसरी की बातों को बर्दास करने पर क्योंकि खुदा जैसा इंसान तलाश करोगे तो अकेले रह जाओगे अगर कोई इंसान आपको केवल जरुवत पढ़ने पर ही याद करे तो उस बात का बरा मत मानो क्योंकि जब अंधीरा होता है तभी दिये की यादा दे सबर का घूट दूसरों को पिलाना कितना आसान लग बहुत गिनाते रहे तुम्हारों के गुण दोश अपने अंदर जाक लो होश उड़ जाएंगे हमेशा थैयारी के साथ ही रहना मौसम और इंसान खब बदल जाए इसका कोई भरोसा नहीं मैं जुकता हूं क्योंकि मुझे रिष्टे निभाने का शौक है वरना घलत तो हम क कभी न फिचलें एक वक्त था जब हम सोचते थे कि हमारा भी वक्त आएगा और एक यह वक्त है कि हम सोचते हैं कि वो वी क्या वक्त था सच्चा प्यार करने वाल आपको गुस्से में गलत बोल सकता है लेकिन आपका कभी बुरा नहीं कर सकता क्योंकि उसकी नाराज़गी में आपकी फिक्र होती है जाओ ढूल लो हमसे ज्यादा चाहने बाल मिल जाए तो खुश रहना ना मिले तो हम फिर भी तुम्हारे कभी कभी इनसान अपने आपको चीखने से नहीं रुक पाता क्योंकि जिन्दगी में दर्द ही इतने हो जाते हैं दर्द आसूं से नहीं आखों से कहे जाते हैं आसू तो ना समझ है खुशी में भी आ जाते हैं अरे मौत तो नाम से बदनाम है, फरना तकलीफ तो जिन्दीगी ही देती है, इरादे मेरे हमेशा साफ होते हैं, इसलिए कई लोग मेरे किलाफ होते हैं, सोज अच्छी होना चाहिए, क्योंकि नजर का लास तो मुम्किन है, पर नजर ये खा नहीं, उस यगे पे हमेशा खामो लेकिन किसी का घलत नहीं कर सकता, दरिया बनकर किसी को डुबाना बहुत ही आसान, लेकिन जरिया बनकर किसी को बचाओ, तो जाने हैं, हम इतने मीर तो नहीं कि सब कुछ खरीच सकें, लेकिन इतने गरीब भी नहीं कि खुद भीग जाएं, अपने आपको हमेशा व्यस अब कोई अच्छा भी लगे तो हम इजहार नहीं करते हैं जब भी खुदा मुझसे कुछ छीन लेता हैं मैं खुशी से ना चुटता हूँ कि पूरी दुनिया में तुझे अमीर एक नहीं मिला हूँ उपलब्धी और आलोचनाई एक दूसरे की मित्र हैं यदि उपलब्धी बढ़ेगी तो निश्यती तोर पर आलोचनाई भी बढ़ेंगी यह मंदिल भी क्या गजब के जगह हैं जहां गरीब बाहर भीक मांगता है और अमीर अंदर अच्छा इंसान वो होता है जो किसी के डरू डरू इस बात से कि कहीं लोगों का दिल रखते रखते तुम खुद को न खोदो जिंदिगी को इतना भी गंबीरता से लेने की जरूरत नहीं है यहां से जंदा बचकर कोई नहीं जाएगा कभी कभी हम गलत नहीं होते बस वो शब्द ही नहीं होते जो हमें सही साबि नहीं किया तो आपको उसे दुख में याद करने का भी कोई हक नहीं हर तरफ अंधिर अचाय रहने की दुहाई देने की वजाए अपनी आखों से पट्टी हटाने का प्रयास करें कुछ भी नया करने से पहले संकोच मत करो यह मस्तोचो कि हार होगी हार कभी नहीं होती या जीत मिलती है या सीख मिलती है शेष लांग मारने के लिए एक कदम पीछे लेता है इसी तरह जिंदगी जब आपको पीछे धकेलती है तो कमर कस लो यह जिंदगी आपको एक उची चलांग देने के लिए तैयार है जीवन में आपको वहीं मिलता है जिस पर आप ध्यान के देख करते हो, इसलिए ध्यान वहीं लगाओ, जो आपको चाहिए, जीतने वाला ही नहीं, कहां पर हारना है, ये जानने वाला भी महान होता है, अपने बड़े सपनों की कभी छोटी सोजवालों के साथ चर्चा मत करो, क्योंकि उसकी अपनी उकात होना चाहिए, कि वो आपके बड़े सपनों को समझ सके, जीवन में इन दो नियमों का पालन अवश्य करो, यदि रिश्टेदार सुखी हो, तो बिना निमंतरं के उसके घर कभी मत जाना, लेकिन यदि परिशानी या दुख में हो, तो निमंतरं की प्रतिक्षा कभी मत करना, व्यापर की सफलता का रहस तुमने हीरा गवा दिया, हर किसी को उतनी ही जगदो दिल में, जितनी वो तुम्हें देता है, या तो खुद रोगे, या वो तुम्हें रोलाएगा, जिंदिगी में यदि परिशानी आएं, तो एक बात हमीशा याद रखना, निखरता वही है, जो पहले बिखर चुका हो पहले हीरा कोई मित्र अशत्रू नहीं है, तुम्हारे अपना व्याभार ही मित्र अशत्रू बनाने के लिए जिम्मिदार है, एक बात हमीशा याद रखना, तुम जितना कम बोलोगे, ये दुनिया तुम्हें उतना ज्यादा सुनेगी, एक सफल विक्ति वही है जो अपने तो रूप बदल कर आती है, सदेव संदेह करने वाले इंसान के लिए प्रसंदिता ना तो इस लोक में है ना किसी और लोक में है, गलतियों को हमिशा माफ किया जा सकता है, यदि आप में हिम्मत है अपनी गलतिया सोईकार करने की, अभी काँच हो तो सब को चुब रहे हो, ज इसलिए शांति के उपाई भी मनुश्यों के मन से ही होना चाहिए, नारजगी और लड़ाई तो हर कोई करता है, तुम तो समझदार थे, कोस तो अलग करते हैं।